हेलो भाई, मैं हूं गौरव और आज आपके लिए लेकर आया हूं एक बेहतरीन सा टॉपिक। टॉपिक क्या है कि ये जो sunshade आपको दिख रही है ना, इनको लेके मैं आज एक टॉपिक लेके आया हूँ जिसमें कि आपको मैं बताऊंगा कि यार ये sunshade कितनी काम की और कितनी काम की नहीं है। क्योंकि लोग बाग है ना, एक कई रीज़न से इसको लगवाते हैं। कुछ लोग तो शौकिया तौर पे लगवाते हैं जिससे कि थोड़ा प्राइवेसी क्रिएट हो सके, बट आपको पता है एज पर लो आप है ना इनको नहीं लगा सकते। और कुछ लोग लगाते हैं कि जिनकी गाड़ियों का एसी इफेक्टिव इतना ज़्यादा नहीं होता तो वो लगाते हैं इनको। तो देखो, सबके अपने अपने ओपिनियन होते हैं, कोई किसी वजह से लगाता है, कोई किसी वजह से लगाता है, कोई प्राइवेसी के लिए लगा लेता है तो कोई एसी के लिए लगा लेता है, ठीक है, मानते हैं। तो मैं बताता हूँ ये कितनी कामयाब है या नहीं है, कितना मतलब कि ये दिक्कत देगी या नहीं देगी, वो भी चीज़ मैं आज आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो शुरुआत कर लेते हैं। तो भाई कल वाली जो वीडियो थी अपनी, उस पर आपने बहुत ज़्यादा प्यार दिया, सच में दिल खुश हो गया। तो ऐसा ही प्यार बनाए रखो, सब्सक्राइब करते रहो, लाइक करते रहो, ठीक है, और कमेंट करते रहो अच्छे अच्छे, तो आपका भाई और अच्छी अच्छी वीडियो लाता रहेगा। तो शुरुआत कर लेते हैं sunshade की। तो sunshade की बात ऐसी है कि कुछ लोग, देखो सबके अपने अपने रीज़न होते हैं लगवाने के। मैंने जो ये लगवाई थी, मैंने लगाई थी क्योंकि गाड़ी में गर्मी बहुत ज़्यादा बनती थी, तो गर्मियों के सीज़न में मैं ये लेके आया, तब मैंने ये लगवाई। क्योंकि आपको पता है मैंने अगस्त में गाड़ी खरीदी थी, तो अगस्त में गाड़ी खरीदने के बाद में उस टाइम पे गर्मी थी, तो एसी इतना ज़्यादा पावरफुल नहीं लग रहा था मेरे को। तो ये लगवाने के बाद में एसी चलाने पे गाड़ी में अच्छी सी कूलिंग बन जाती थी। तो ये मेरा लगवाने का रीज़न था। बाकी मैं अब इनके है ना नुकसान की बात कर लेता हूँ कि आपको ये लगवाने से क्या क्या दिक्कत हो सकती है। तो भाई सबसे पहली बात, सबसे मेन बात आप सभी को पता है कि भाई आप है ना इस तरीके से sunshade वगैरह नहीं लगवा सकते क्योंकि इनका चालान कट जाता है। और इन इनकी नहीं, जो आजकल गाड़ियों में ना कंपनी से फिटेड आते हैं, जैसे क्रेटा में आते हैं या मेरे पास स्कोडा सुपर्ब थी उसमें लगे हुए रहते हैं। तो बहुत से लोगों का मैंने देखा है सर्च करके, तो उसमें पता लगा है कि जो कंपनी फिटेड भी होते हैं उन पे भी पुलिस वाले चालान काट देते हैं। तो भाई ये चीज़ लगवाने का सबसे मोटा नुकसान तो यही होता है कि भाई आप ये ना लगवाओ, इससे चालान बहुत जल्दी कटता है और आपको ही दिक्कत होगी, चालान कट जाएगा तो। अब दूसरी चीज़ की बात कर लेते हैं, तो दूसरी चीज़ ये होती है कि इसमें आप जैसे ये लगा लेते हो तो दिन के टाइम पे बहुत ही हल्का विजन होता है इनका। अभी रात में तो आप देख रहे हो बिल्कुल साम बाहर की तरफ में कुछ नहीं दिख रहा, हल्का फुल्का दिख रहा, बिल्कुल यहाँ से देखो हल्की फुल्की दीवार से दिख रही होगी। तो रात के टाइम तो यही हाल है, और दिन में हल्का फुल्का विजन रहता है। तो रात में जैसे आप कहीं भी कभी भी ड्राइव कर रहे हो तो उस टाइम पे ना आपको बहुत ज्यादा दिक्कत होने वाली है। जैसे कि कई बार है ना मोड़ वगैरह आ जाते हैं, तो आप जैसे सामने का तो देख सकते हो, पीछे का भी देख सकते हो। लेकिन जैसे मोड़ आ जाता है तो वहाँ पे आपको कटाई के लिए अंदाज़ा नहीं पड़ता है। जैसे कि खूब कोशिश कर लो, आप इसके बाहर तो देख नहीं सकते, ये देखो, इसके बाहर तो दिखता ही नहीं है। तो ये ना दिखने की वजह से फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है गाड़ी में। इससे है ना, देखो गाड़ी लगने के भी चांस हो जाते हैं, लग, गाड़ी गड्ढे में भी कूद सकती है, कुछ भी हो सकता है, जैसे मोड़ वगैरह होते हैं उन पर दिक्कत हो जाती है। तीसरी चीज़ अब मैं बताता हूँ, जैसे कि आपको पता है कि बाइक जैसे चलती है तो बाइक जल्द, बाइक वालों को जल्दी बहुत ज़्यादा रहती है, तो बाइक वाले बहुत जल्दी से जल्दी निकलने की कोशिश करते हैं। तो उस टाइम पे क्या होता है, जैसे आप चल रहे हो, आपने पीछे तो देख लिया कि भाई कुछ नहीं है, अब पीछे कहाँ तक कवर करता है, पीछे कवर करता है आपके बी पिलर से। आप देखें तो बी पिलर से और थोड़ा सा एरिया कवर कर रहा है पीछे से। अभी कोई अगर बराबर में चल रहा है और रात का टाइम है तो रात के टाइम में यहाँ पे आपको कुछ नहीं दिखेगा क्या है क्या नहीं है। और अगर आपने गाड़ी गलती से उस साइड कर दी तो वो बाइक वाले में जाके लग जाएगी, जिससे बाइक को भी नुकसान होगा, बाइक वाले को भी नुकसान होगा और आपको भी नुकसान हो जाएगा आपकी गाड़ी का। तो ये सब चीजें हैं। तो एक ये नुकसान हो गया आपका। अब एक और नुकसान मैं आपको बताऊँगा इसका। तो सबसे पहले अपना चालान का नुकसान हो गया, उसके बाद में ये हो गया कि आपको दिखता नहीं है कुछ भी इसमें से बाहर। तीसरा, कोई बराबर में अगर चल रहा है, आपने गलती से काट दी, बिल्कुल नहीं दिखेगा, गड्ढे वड्ढे में या बाइक वाले के साथ में कुछ भी हो सकता है। अब जो मेन चीज़ है, ये जो आते हैं ना भाई, इन पे मैं अगर गाड़ी आपको ऑन करके दिखाता हूँ, एक सेकंड रुको, आप खुद देखना सामने से। ये मैंने गाड़ी ऑन करी, अभी ये देखो फिटिंग देख रहे हो, ये जबरदस्ती ठूसे हुए हैं यहाँ पे, ये दिख रहे हैं, पूरे सनक फिट नहीं आते हैं ये। और यहाँ पे देख लो, तो ये जो पूरे नहीं आते हैं, जैसे कि अगर आप जबरदस्ती इनको लगा भी लेते हो, लेकिन बाद में जब जैसे ही आप शीशा डाउन करके और ऊपर करते हो तो ये इसमें फंस जाते हैं। अब इसने इसमें फंसने की वजह से ये जो शीशे लगने वाली जो जगह होती है, ये इसमें गैप बन जाता है। और कल को आपके जो है ना, ये शीशे जैसे ही हम बंद करते हैं, इनमें गैप बनने के चांसेस हो जाते हैं, और गैप बनने की वजह से ये शीशे है ना फिर आवाज़ भी करने लग जाते हैं। तो ये भी एक सबसे बड़ा नुकसान है इसको लेके कि आप sunshade ना लगवाएँ। मैं तो ये रिकमेंड करूँगा कि sunshade ना लगवाएँ और जितना हो सके अपना नुकसान करने से बचे, क्योंकि हर तरीके से sunshade में आपका नुकसान ही नुकसान है। तो ये देखो, मैंने जैसे अब ये लगाई, ये लगा दी, अब ये जबरदस्ती लगी है मेरे से, ये देखो ये जबरदस्ती लगी है अब मेरे से, ठीक है। अब मैंने जैसे ही इसका शीशा डाउन कर दिया, अब देखना ये शीशा डाउन हो गया, ये लग गई। अब देखो ये अपने आप घुस गई ना इसमें। अब शीशे के साथ में ये यहाँ से पूरी अंदर घुस चुकी है, जिससे कि आपका रबड़ है ना ये लूज हो जाएगा, रबड़ लूज हो जाएगा, और रबड़ लूज होने की वजह से आपका शीशा बजने के चांस बन जाते हैं। तो ये भी कहीं ना कहीं रीजन है भाई ठीक है, मेरे को पॉजिटिव लगा, मैंने आपको बता दिया कि आप sunshade कभी भी यूज़ ना करें। sunshade यूज़ करने से आपको ही नुकसान होगा हर तरीके से, फिर चाहे वो चालान का हो, क्योंकि आपको पता है रूल स्ट्रिक्ट है तो आपका चालान जल्दी कट जाएगा। जैसे ही देखेंगे ना पुलिस वाले तुरंत रुकवा लेंगे और आपका चालान काट देंगे बिना पूछे, क्योंकि आपने sunshade लगा रखी होगी। टोटली इलीगल है ये, तो इसलिए इसको लगाने का कोई फायदा नहीं है। हाँ, कूलिंग के लिए आप लगवाते हो तो उसमें फायदा होता है, लेकिन कूलिंग के लिए लगवाने के बाद में रास्ते में आपको पता थोड़ी ना चल रहा है कि भाई कहाँ पे कौन पुलिस वाला मिल जाए, तो वहाँ पे चालान भी कट सकता है। उसके लिए देखो, या तो आप टॉप मॉडल गाड़ी लो, आपको पता है कि टॉप मॉडल गाड़ी में ना ग्रीन कलर के गिलास आते हैं, वो टिंटेड गिलास होते हैं, तो उसमें दिक्कत नहीं आती। या फिर आप, मैं रिकमेंड तो नहीं करूंगा, लेकिन अगर आप करवाना चाहें तो ग्रीन कलर के लाइट टेन या फाइव परसेंट पे विजिबल वो होती है, डार्क होते हैं टेन या फाइव परसेंट हंड्रेड में से, वो आप करवा सकते हो, जिससे कि आपकी एसी की कूलिंग भी बनी रहेगी, गाड़ी में दिखता भी रहेगा, आपका चालान भी नहीं कटेगा, जैसा कि आपके टॉप मॉडल में आपको दिखता है। तो वो चीज़ आप करवा सकते हो अगर आप करवाना चाहो तो। बाकी मैं रिकमेंड नहीं करता इस चीज़ को। आप अपनी गाड़ी जैसे कंपनी से स्टॉक आई है उसी में चलें तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा आपके लिए। और आपने वीडियो देखी, एंजॉय करी, यहाँ तक वीडियो आपने देखी, कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो यार, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि आप लोग यार वीडियो देख रहे हो, प्यार बहुत अच्छा दे रहे हो, लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो। यहाँ तक आपका वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच।